Bismillahirrahmanirrahim. In this video I'm gonna talk about chemical nature and role of ATP and NAD. यानी जो Chemical Nature है, सबसे पहले तो फुल फॉर्म जो है ATP और NAD की देखते हैं। फुल फॉर्म जो ATP की है वो है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट ATP, जबकि NAD की जो है वो है निकोटिया निकोटीन अमाइड एडिनिन डाइन्यूक्लियोटाइड। ये जो फुल फॉर्म है वो NAD की है, निकोटीन अमाइड एडिनिन डाइन्यूक्लियोटाइड। अब हम देखते हैं कि ATP जो है इज़ अ मोनोन्यूक्लियोटाइड। अब ये एक मोनोन्यूक्लियोटाइड है। ATP जो है ना इसके तीन पार्ट होते हैं, कनेक्टेड होते हैं वो कोवलेंट बॉन्ड की मदद से। तीन पार्ट होते हैं और तीनों कोवलेंट पार्ट जो है बॉन्ड की मदद से अटैच होते हैं। अब इसमें पहला पार्ट जो होता है वो एडिनिन होता है, एक नाइट्रोजन बेस है, यानी एडिनिन एक नाइट्रोजन बेस है। दूसरे नंबर पे आता है राइबोज, राइबोज एक फाइव कार्बन शुगर है। और तीसरे नंबर पे आता है फास्फेट, थ्री जो है ना इसमें तीन फास्फेट पाई जाती हैं, यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एडिनोसिन एडिनिन यानी एक नाइट्रोजन बेस है, दूसरे नंबर पे आता है जी राइबोज शुगर और तीसरे नंबर पे है फास्फेट। अब ये जुड़े हुए होते हैं एक दूसरे के साथ जो है ना कोवलेंट बॉन्ड लिंकिंग जो होती है three phosphate together are called higher energy bond, और ये हायर एनर्जी बॉन्ड होते हैं, जैसे ये तीन फास्फेट जो हैं वो एक दूसरे के साथ अटैच हैं। अब ATP को आप ADP यानी एडिनोसिन डाइफॉस्फेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, एंड इनऑर्गेनिक फास्फेट जो है वो हाइड्रोलाइसिस, इनऑर्गेनिक फास्फेट जो है वो इसमें से रिलीज हो जाएगा। और ATP जो है ना वो energy currency of the cell भी कहते हैं कि ये सेल इस फॉर्म में जो है वो एनर्जी यूज़ करता है। ये जैसे है देखें एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है, उसमें से एक जो है जब निकाल दें ये वाला तो ये डाई हो जाएगा, और जब दो निकाल दें तो ये मोनो फास्फेट बच जाएगा। अब दूसरे नंबर पे जो है इसके साथ वो है निकोटिन अमाइड एडिनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, ये कंसिस्ट करता है टू न्यूक्लियोटाइड्स का, क्योंकि नाम से ज़ाहिर है डाई न्यूक्लियोटाइड तो टू वन न्यूक्लियोटाइड जो होता है वो कंसिस्ट करता है इसमें, एक जो न्यूक्लियोटाइड होता है उसमें होता है निकोटीन अमाइड शुगर एंड फास्फेट, यानी इसमें भी तीन चीज़ें होती हैं, निकोटीन अमाइड शुगर और फास्फेट। अदर जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं उनमें कंसिस्ट होते हैं एडिनिन शुगर, एडिनिन शुगर और फास्फेट होते हैं। यानी एक जो होता है दो डाई है, क्योंकि एक जो होता है उसमें निकोटीन अमाइड शुगर और फास्फेट है, जबकि दूसरे में सिर्फ जो है ना एडिनिन शुगर और फास्फेट है। अब जो टू न्यूक्लियोटाइड्स हैं ये ज्वाइन करते हैं by phosphate group forming a dinucleotide, जिसकी वजह से डाई न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। NAD जो निकोटीन अमाइड एडिनिन जो डाई न्यूक्लियोटाइड है ये एक को एंजाइम्स है, को एंजाइम है जो, जो है वो coenzyme as a coenzyme work करते हैं। That's all in this video. Like the video and subscribe the channel. Allah Hafiz.